जिसने यह EVM बनाया है वो कोई डेवलप Country EVM पे चुनाव नहीं चाहती। तीसरी चीज, आप क्या कारण है कि वीवीपैट पर आप, आप दो, आप अभी आप रखना चाहते हैं EVM को तो आप दोनों काउंटिंग कराइए, साथ साथ कराइए। सही क्या है इसको कौन बताएगा? आदमी नहीं बताएगा। जब आपके पास वीवीपैट है और हम उसको देख करके चीज़ों को ला सकते हैं, तो आप कहते हैं कि नहीं, गिनती करने में समय लग जाएगा। आप हर प्रोसेस से भागना चाहते हैं। तीसरी जो सबसे और भी इम्पोर्टेंट है वो है कि मशीन 90% बैटरी खत्म नहीं होती और उसमें वोटिंग डला हुआ रहता है, वोटिंग डल जाता है, वो सारी चीज़ें। पांचवी चीज़ ये है कि 20 लाख जो चोरी हुई थी EVM, वो मशीन कहाँ है? ना सरकार पता की और ना उसका कोई जवाब आया। तो इसका मतलब है कि हम कहीं ना कहीं उस EVM का इस्तेमाल चुनाव में करना चाहते हैं तो कर लेते हैं। कई ऐसे प्रोसेस हैं, 100 मीटर, 150, 200 मीटर से हम कुछ भी कर सकते हैं EVM को। हम स्ट्रांग रूम के बीच बदल सकते हैं, हम किसी को खरीद सकते हैं, लेकिन आप के लिए बैलेट पेपर जो सामने में है, इम्पोर्टेंट है, सीसीटीवी फुटेज है, सब कुछ है, आप उसको देखिए। तो क्या प्रॉब्लम है बैलेट पेपर पर नहीं हो? क्यों सत्ता और चुनाव आयोग नहीं चाहती है? तो तर्क है और क्लियर है कि EVM, जिस दिन EVM पर चुनाव बंद हो जाए, आप उठा के देखिए, महाराष्ट्र में 6 लाख वोट लोकसभा में आए, विधानसभा में 4 लाख वोट आए। बैलेट पेपर आता है तो कांग्रेस आगे रहती है, अन पार्टी क्षेत्रीय पार्टी आगे रहती है। बैलेट पेपर खत्म होते ही मशीन आता है तो EVM बीजेपी आगे हो जाती है। आम उठे पंचायत राज, पंचायती राज व्यवस्था में जहां EVM नहीं है वहां बीजेपी नहीं चुनाव आती है। आप उठाइए, अब देख लीजिए। तो इसको समझने का प्रयास कीजिए। अन स्टेट में जहां बीजेपी नहीं है वहां पर बीजेपी चुनाव नहीं जीतती है। कांग्रेस दोनों लोकसभा चुनाव जीत गई जहां उन्होंने फोकस नहीं किया, और जहां इनकी सरकार होती है वहां ये चुनाव जीत जाते हैं।
अभी उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हुए, आप उसको उठाइए, देखिए। तो ईवीएम मशीन से हमारा देश सुरक्षित नहीं है, हमारी डेमोक्रेसी सुरक्षित नहीं है। और जब एक गठबंधन है, उससे ज़्यादा वोट लाने वाली संख्या कह रही है कि ईवीएम सही नहीं है, तो आप इसको देश को सुरक्षित रखने के लिए निर्णय लेंगे ना। इसलिए आप नहीं बोलते हैं चुनाव आयोग इसको, तो हम लोग जा रहे हैं और प्रूव्ड भी करेंगे कि कैसे हैक होता है।